आज के लेक्चर्स में हम डिस्कस करने वाले हैं अरेंजमेंट प्रॉब्लम। देखिए, अरेंजमेंट प्रॉब्लम बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है रीजनिंग में। ये रीजनिंग का प्रॉब्लम है। तो अरेंजमेंट प्रॉब्लम की अगर मैं बात करूँ तो इसका जो वेटेज यानी कि इसके नंबर ऑफ मार्क्स जो हैं वो एग्जामिनेशन में कितने होंगे आप ये अनुमान नहीं कर पाओगे अगर आप फ्रेशर है तो। इसका जो मिनिमम वेटेज है वो 10 मार्क्स है एंड मैक्सिमम वेटेज इसका 35 मार्क्स। ध्यान दीजिएगा, 35 मार्क्स। 35 मार्क का भी कई बार पूछा जाता है मेंस एग्जामिनेशन में। कई बार ऐसा होता है कि ये जो पूरा का पूरा चैप्टर है ये 35 मार्क में पूछा जाता है मेंस एग्जामिनेशंस में, ठीक है। और प्रीलिम्स में इसका जो वेटेज है वो 10 मार्क्स में है। हालांकि अलग अलग एग्जामिनेशन में इसका वेटेज अलग अलग होता है। तो मिनिमम इसके 5 क्वेश्चंस आएंगे ही। बट ये जो क्वेश्चंस हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके जो प्रॉब्लम्स है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसका कंसेप्चुअल नॉलेज आपको होना चाहिए। कंसेप्चुअल नॉलेज बहुत ही very very most important chapter है in the case of competitive examinations में, very very most important chapter है। तो ये जो चैप्टर अगर आप अभी सीख रहे हो तो you are very lucky कि आप जो है वेरी फर्स्ट डे में ही इसका बेसिक कंसेप्ट पूरी तरीके से कवर कर लोगे, ठीक है। तो देखिए, मैं अभी भी बता रहा हूँ, इसका जो मिनिमम मार्क्स है वो 10 मार्क्स है और मैक्सिमम मार्क्स जो है वो 35 मार्क्स है। मिनिमम 10 मार्क्स है और मैक्सिमम कितना है 35 मार्क्स। डिपेंड करता है एग्जामिनेशन टू एग्जामिनेशन में। और इसका लेवल जो है बहुत ही भयंकर होता है। मीन्स यहाँ पर easy, moderate and difficult and very difficult, चार प्रकार के लेवल आते हैं, ध्यान दीजिएगा। इजी, मॉडरेट, मॉडरेट यानी कि थोड़ा सा tough, difficult, difficult and most difficult, most difficult, ये चार प्रकार के लेवल आते हैं। तो हम ये चारों के चारों जो है वन बाय वन प्रॉब्लम सीखने वाले हैं। तो हम जो है शुरुआत करने वाले हैं ईजीएस्ट लेवल से। पूरा का पूरा जो अरेंजमेंट प्रॉब्लम्स है उसमें पहला लेवल आता है ईजीएस्ट प्रॉब्लम। तो हम ईजीएस्ट प्रॉब्लम से हम शुरुआत करने वाले हैं और डिफ़िकल्ट से डिफ़िकल्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में जो है आप जो ये देख रहे हो आपकी स्क्रीन के ऊपर, आपको अंत तक बने रहना है because आपका जो है फर्स्ट लेक्चर is बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि SEATING ARRANGEMENT यानी कि अरेंजमेंट प्रॉब्लम में कितने कितने टाइप्स आते हैं और क्या क्या चीज़ें आती हैं, तो ये मैं पूरा आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। देखिए, यहाँ पर जो है टाइप 1 SEATING ARRANGEMENT प्रॉब्लम आता है। तो सिंगल रो अरेंजमेंट, यहाँ पर पहला टाइप क्या में सब टाइप 1 कौन सा है, सिंगल रो अरेंजमेंट। तो सिंगल रो अरेंजमेंट यानी कि सर्टेन नंबर ऑफ पर्सन, ऐसा भी हो सकता है 3 पर्सन, 5 पर्सन, 11 पर्सन या 15 पर्सन एक लाइन में बैठे हैं और आपको एक पजल पूछ लिया जाए कि कौन किसके बाजू में है। आपको लैंग्वेज बेस्ड कुछ क्लूज दिए जाएंगे जिसके बेसिस पे हमें वो जो पर्सनस है उनको अरेंजमेंट कर लेना है, ठीक है।
दूसरी चीज़ सिंगल रो अरेंजमेंट, यानी कि एक ही रो में बैठे हैं, ठीक है। उसके बाद फेसिंग इनसाइड, यानी कि यहाँ पर जो है फेसिंग इनसाइड यानी कि सर्कुलर फील्ड के अंदर भी बैठते हैं और स्क्वायर फील्ड के अंदर भी बैठते हैं। ध्यान दीजिए, अगर मैं बात करूँ SEATING ARRANGEMENT की, तो आप जो है आप होटल में जाते हो तो आपको दिखाई देता है एक स्क्वायर टेबल होता है और दूसरा एक स्क्वायर फील्ड, यानी कि स्क्वायर यानी कि एक चौरस जो है एक टेबल होता है। तो स्क्वायर फील्ड के अंदर फेसिंग टू the centre सभी के सभी बैठते हैं, ठीक है। तो कुछ आपको ऐसे प्रॉब्लम्स पूछे जाएंगे, यहाँ पर आपको दिए गए हैं ऑलरेडी पैम्पलेट्स में, इस ये मटेरियल में आपको ऑलरेडी दिए गए हैं। दूसरा स्क्वायर फील्ड के अंदर आपको जो है स्क्वायर फील्ड जो है यहाँ पर ये दिया जाएगा, इसमें कौन कौन से हैं, 2 on each side, corner sitting और बोथ। समझ में आ रहा है, यानी कि क्या है, ध्यान दीजिएगा, हर साइड पे 2 पर्सन बैठे हुए हैं, हर साइड पे जो है यहाँ पर 2 पर्सन दिए हैं, दो दो पर्सन बैठे हैं। उसके बाद यहाँ पर कॉर्नर पे एक एक बंदा बैठा है, ऐसा भी हो सकता है केवल 4 बंदे बैठे हैं, या तो दोनों, यानी कि यहाँ पर दो दो बैठेंगे और यहाँ पर इस तरीके से कॉर्नर पे एक, यानी कि टोटल के 12 पर्सन बैठ सकते हैं। 12 पर्सन की अरेंजमेंट यहाँ पर प्रॉब्लम पूछ सकते हैं यहाँ पर कि कौन किसके बाजू में बैठा है, क्या बैठा है, कैसा बैठा है, और ये पूरा आपको लैंग्वेज बेस देंगे। ये हमारा one of the favourite chapter है एंड मोस्ट वेटेड चैप्टर है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में। अगर आपने ये चैप्टर को स्किप कर दिया तो आपके मार्क्स 100% नहीं आने वाले, आप एग्जामिनेशन क्रैक नहीं कर सकते, किसी भी प्रकार की आप एग्जामिनेशन क्रैक नहीं कर सकते। And today is a day one, today is a day one, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या क्या चीज़ें कवर्ड होने वाली है, ठीक है। नेक्स्ट आता है रेक्टेंगुलर फील्ड। रेक्टेंगल यानी कि जैसे स्क्वायर होता है वैसे ही रेक्टेंगल होता है, और जिस तरीके से यहाँ पर स्क्वायर फील्ड में पर्सन बैठे थे, यहाँ पर दो, यहाँ पर दो, यहाँ पर शेप चेंज हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। बाकी तो पर्सन, नंबर ऑफ पर्सन वैसे ही बैठेंगे। तो यहाँ पर देखिए कॉर्नर, ये कॉर्नर, ये कॉर्नर और ये कॉर्नर, ये वाला नहीं आएगा तो ये कॉर्नर पे बैठेंगे। और दूसरा इस तरीके से दोनों, यानी कि एक लंबो चौरस क्षेत्रफल के अंदर टोटल 12 पर्सन बैठ जाएंगे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको जो है अरेंजमेंट प्रॉब्लम आएगी। उसके बाद pentagon and hexagonal shapes, pentagon and hexagonal shapes. Pentagon का मतलब क्या होता है, जिसके 5 शेप्स होते हैं, यानी कि 5 कॉर्नर्स होते हैं, तो ये हमें ज़रूर आएगा। तो पेंटागन्स में क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, इस तरीके से आपको पेंटागन आएगा। ये यहाँ पर हमें ऐसे लाइन बनानी है और ये आपका, ये देखो यहाँ पर ये पहला कॉर्नर, ये दूसरा, तीसरा, चौथा और ये पांचवा, इसको पेंटागन कहते हैं। उसके बाद हेक्सागोनल शेप जिसमें 6 कोने होते हैं, तो ये देखिए कुछ इस तरीके से बनेगा।
ये कुछ इस तरीके से बनेगा, ठीक है। एंड दूसरा तीसरा लास्ट वाला आता है ट्रायंगुलर, यानी कि ट्रायंगुलर शेप के अंदर कुछ लोग बैठे हैं। ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पर दो लोग दो दो ऐसे बैठे हैं या केवल तीन लोग बैठे हैं। तो ये आपका पहला टाइप है। अब पहले टाइप में कितनी सब टाइप है आप देख सकते हो। तो हमें कितने प्रकार के क्वेश्चन डिस्कस करने चाहिए, एटलीस्ट अगर हम एक प्रकार का एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे तो भी हमारा आराम से इजीली एक लेक्चर इजीली मूव ऑन हो जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पर टाइप 2 आता है। देखिए मैं सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन देता हूँ चैप्टर का, कि चैप्टर जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। यहाँ पर अलग अलग टाइप आएंगी। टाइप 2 SEATING ARRANGEMENT, तो यहाँ पर जो है 2 रोज आएंगे फेसिंग ईच अदर, 2 रोज आएंगे फेसिंग ईच अदर। तो यहाँ पर देखिए SEATING ARRANGEMENT में जो टाइप 2 आता है, 2 रोज फेसिंग ईच अदर, यानी कि जैसे हम देखते हैं कि दो रो में जो है यहाँ पर बंदे बैठे हैं, ये पहली रो है तो इस तरह फेस करके बैठे हुए हैं, ऐसा जो मैं डैश कर रहा हूँ ना, और दूसरी रो ऐसी है तो एक दूसरे की तरफ फेस करके बैठे हुए हैं। It is a puzzle, और आपको ये बताया नहीं जाएगा कि कौन कहाँ पर फेस करके बैठा है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है फेसिंग इनसाइड एंड आउटसाइड, तो सर्कुलर फील्ड आएगी, तो कुछ लोगों का फेस अंदर की तरफ रहेगा, कुछ लोगों का फेस बाहर की तरफ रहेगा। तो कितने लोगों का फेस अंदर है, कितने लोगों का बाहर है, ये भी नहीं बताया जाएगा। इस तरीके से कुछ अरेंजमेंट हो सकती है। उसी प्रकार स्क्वायर फील्ड में, स्क्वायर में भी देखिए जैसे मैंने बताया था 2 on each side, corner sitting and both, उसमें भी कुछ लोग जो है एक अंदर एक बाहर, ऐसा हो सकता है, दोनों अंदर हो सकता है, फिर वंस अगेन दोनों बाहर, ऐसे कुछ भी क्वेश्चंस यहाँ पर अरेंज हो सकते हैं। उसी प्रकार यहाँ पर जो 4 पर्सन होंगे कि फॉर एग्जांपल कुछ ऐसा हो सकता है, एक अंदर की तरफ एक बाहर की तरफ, एक अंदर की तरफ एक बाहर की तरफ, एंड वाइस वर्सा। 12 लोगों में भी वैसी ही अरेंजमेंट बनेगी। सेम वे रेक्टेंगुलर शेप के अंदर जैसे स्क्वायर फील्ड में क्या होता है कि एग्जैक्टली स्क्वायर में हम जानते हैं कि चारों साइड जो होती है इक्वल होती है, स्क्वायर में कोई भी दो साइड इक्वल होती है और दो दूसरी इक्वल होती है, इस तरीके से। तो जस्ट सिंपल है, ये स्क्वायर फील्ड में बनेगी। पेंटागन, हेक्सागोनल शेप्स, उसमें भी inside outside and triangular arrangement, उसमें भी इनसाइड आउटसाइड। तो ये टाइप 1 है, ये टाइप 2 है। तो हम जो है यहाँ पर 1 बाय 1 जो है क्वेश्चंस जो कि जो है टाइप्स यहाँ पर सीखने वाले हैं। नेक्स्ट देखिए टाइप 3 आता है। अब ध्यान दीजिएगा टाइप 3 में क्या आता है, टाइप 3 SEATING ARRANGEMENT में क्या आता है, टाइप 1 और टाइप 2, यानी कि टाइप 1 या टाइप 2 के अरेंजमेंट, यानी कि टाइप 1 में जितने भी प्रकार के क्वेश्चंस थे देख लीजिए, इतने प्रकार के क्वेश्चंस थे, टाइप 2 में इतने प्रकार के क्वेश्चंस थे, प्लस उसके साथ ब्लड रिलेशनशिप, जो कि मैंने आपको पहले ही बोला है कि इसके वक्त आपको ब्लड रिलेशनशिप चैप्टर पक्का चाहिए, तो ब्लड रिलेशनशिप आपको यहाँ पर पूछ सकता है टाइप 1 और टाइप 2 के साथ, ठीक है। उसके बाद SEATING ARRANGEMENT में टाइप 3 में टाइप 1 और टाइप 2 की अरेंजमेंट आएगी, प्लस प्रोफेशन जुड़ जाएगा।
फिर उसमें सिटीज़ जुड़ जा सकती है, फिर उसमें ब्लड रिलेशनशिप प्लस प्रोफेशन, ये दोनों चीज़ें आ सकती है और टाइप 1 की अरेंजमेंट हो सकती है। उसी प्रकार टाइप 2 में क्या था, इनसाइड आउटसाइड अरेंजमेंट, तो उसमें ब्लड रिलेशनशिप एंड प्रोफेशन, और यहाँ पर या तो फिर तीनों चीज़ें यहाँ पर क्लब हो जाएगी, तीनों चीज़ें। ये मोस्ट डिफिकल्ट क्वेश्चंस रहेंगे, ये ब्लड रिलेशनशिप वाले, प्रोफेशन वाले, ये सब डिफिकल्ट क्वेश्चंस आते हैं। उसके बाद टाइप 4 में जो आता है, टाइप 4 जो रहेगा, days arrangement, exam arrangements, days, dates and exam arrangements, days, dates, lecture arrangement, meeting arrangement and floor arrangement, इतने प्रकार के क्वेश्चंस आपको आएंगे। तो टाइप 4 पूरा ही अलग रहेगा, इसका टाइप 1, 2, 3 से इतना ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं होगा। टाइप 4 जो आता है, सॉरी टाइप 4 के बाद टाइप 5 जो आएगा वो क्या आएगा, मैट्रिक्स अरेंजमेंट, 3 एट्रीब्यूट्स, यानी कि 3 प्रकार के मैट्रिक्स अरेंजमेंट रहेंगे, तो मीन्स इसमें 3 एट्रीब्यूट्स रहेंगे और matrix arrangement 4 and more attributes, यानी कि 4 से अधिक एट्रीब्यूट्स रहेंगे। ठीक है, तो ये आपकी टोटल 5 टाइप्स हो गई यहाँ पर। तो टाइप और लास्ट टाइप जो रहेगी टाइप 6 में, तो comparison with difficult different inequalities, जो कि इनइक्वालिटीज़ का कंसेप्ट यहाँ पर यूटिलाइज होगा, इनइक्वालिटीज़ का कंसेप्ट यहाँ पर यूज होगा। Comparison with income and expenditures, expenditure and income का कंपैरिजन वाइज यहाँ पर क्वेश्चंस आएंगे। कुछ मिसलेनियस अरेंजमेंट आएंगे और कंडीशनल सिलेक्शंस या कंडीशनल अरेंजमेंट, ये भी हम इसे कह सकते हैं। तो देख लीजिए, ये जो है एक्चुअली अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर एक अरेंजमेंट प्रॉब्लम तो एक सिंगल है, बट इसके अंदर 6 सब चैप्टर बनते हैं। कितने? 6 सब चैप्टर, टोटल जो है 6 चैप्टर सब चैप्टर बन रहा है। यानी कि अगर मैं एक टाइप भी ख़त्म करता हूँ तो आपको ये समझना है कि आपने एक चैप्टर कंप्लीट किया है, और इस तरीके से ये 6 टाइप में मैंने यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चंस का लेवल यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त रहने वाला है। बट अभी जो है हम टाइप 1 से शुरू करेंगे, टाइप 1 से फिर टाइप 2 पर जाएंगे, फिर टाइप 3 पर, फिर टाइप 4, फिर टाइप 5 एंड टाइप 6। इस तरीके से हम type by type question solve करेंगे। तो ये जो क्वेश्चंस है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। मैंने आपको पहले लेक्चर के शुरुआत में ही, स्टार्टिंग में ही बता दिया था, मिनिमम 10 क्वेश्चंस और मैक्सिमम 35 क्वेश्चंस, 35 क्वेश्चंस जो हैं यहाँ पर आपको आएंगे। और दूसरी चीज़, ये टाइम कंज्यूमिंग भी है और टाइम सेविंग भी है। सेविंग एंड कंज्यूमिंग ये दोनों क्वेश्चंस रहेंगे। आपको डिसाइड करना है कि ये टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चंस है या टाइम सेविंग कंसेप्ट है। Is it clear? तो जस्ट सिंपल है। देखिए आज जो है मैंने आपको अभी जो है केवल मैंने आपको टाइप्स बताई है, इतनी सारी टाइप्स है जो कि आपको मटेरियल के फर्स्ट पेज पे ही दी गई है। मटेरियल के फर्स्ट पेज पे ही इतनी सारी टाइप दी गई है। आप इसका स्नैपशॉट निकाल कर रख सकते हो इस पेज का।
या तो फिर आप लिख सकते हो। तो अभी जो है हमने सीखे हैं कि कितने प्रकार के SEATING ARRANGEMENT के प्रॉब्लम्स आते हैं। आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे होंगे। हमने टोटल जो है यहाँ पर 6 टाइप्स के SEATING ARRANGEMENT के प्रॉब्लम्स हमें यहाँ पर सीखने हैं, ठीक है। तो जो कि हम हमारे नेक्स्ट लेक्चर से शुरुआत करेंगे टाइप 1 से। तो आपको जो है हमारा हर एक जो लेक्चर है वो अटेंड करना है बहुत ध्यान से। बिल्कुल भी आपको यहाँ पर कोई भी लेक्चर में त्रुटि नहीं करनी, यानी कि एब्सेंटिज्म या लैप्सेस नहीं करने या स्किप नहीं करना है वीडियो को। तो आप जो है अंत तक बने रहना हमारे साथ। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में इसी वक्त इसी समय। सो आज के लिए इतना ही। आज केवल आपका अरेंजमेंट प्रॉब्लम का इंट्रोडक्शन ही था। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में इसी वक्त। तो thank you guys for watching the video and thank you for being here.